Hi everyone, welcome back to my cooking channel. I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। तो अभी दोपहर के एक बज चुके हैं और हो गया है lunch का टाइम। तो चलिए चलते हैं किचन में और देखते हैं आज मैं lunch में क्या बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले फ्रिज में से मैं निकाल के ले आई हूँ मटर। तो मार्केट से जब भी मैं मटर मंगाती हूँ तो इसी तरह सारी मटर को छील के ना डब्बे में रख लेती हूँ। इससे काम थोड़ा सा ना आसान हो जाता है। जब भी आपको कोई रेसिपी बनानी है तो फटाफट से आप मटर को निकालिए और झटपट से उसे बना लीजिए। तो यहाँ पे लगभग मैंने एक कप मटर ले ली है और उसे अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। उसके बाद हम उसे प्रेशर कुकर में डाल के और थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और यहाँ पे इसे उबाल लेंगे, क्योंकि आज मैं lunch में बनाने वाली हूँ मटर के बहुत ही टेस्टी से और बहुत ही सॉफ्ट से naan, जो इस मौसम में बहुत ही अच्छे लगते हैं। वैसे बनाने को तो आप इन्हें गर्मियों में भी बना सकते हैं, पर इस समय जो मटर आती है एकदम फ्रेश ताज़ी होती है, बहुत ही अच्छे टेस्ट में होती है, तो इससे इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और उसी के साथ मैं बनाने वाली हूँ आज शाही paneer की सब्ज़ी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने मसाला पहले ही तैयार करके रखा है और आप वीडियो में देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज, टमाटर, अदरक और हरी मिर्च को अच्छे से पका के रखा है। तो जब तक सब्ज़ी का मसाला ठंडा होगा, दूसरी साइड में paneer को काट लेती हूँ। तो यहाँ पे जो paneer मैं यूज़ कर रही हूँ उसे मैंने घर पे ही बना के तैयार किया है। और घर पे जब हम paneer बनाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। मैं तो मोस्टली घर पे ही paneer बनाती हूँ, मार्केट वगैरह से तो कम ही मंगाती हूँ, पर कभी-कभी इमरजेंसी होती है तो मंगा भी लेती हूँ, ऐसा नहीं है कि कभी नहीं मंगाती। तो यहाँ पे जो है वो मसाला ठंडा हो गया है और उसके बाद हम लेंगे एक मिक्सी का जार और सारे मसाले को इसमें डाल देंगे। साथ में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दूध डाला था और थोड़ा सा मैंने किचन किंग मसाला डाला है। अगर आपके पास हो तो आप इसे ज़रूर डालें, इससे सब्ज़ी का जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आता है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है फ्रेंड्स इस तरह। तो अब सारे मसाले को हम पीस के तैयार कर लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही फाइन सा पेस्ट जो है हमारा बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब करते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ पे गैस पे रखेंगे एक पैन और उसमें मैंने डाल दिया है दो चम्मच भर के कुकिंग ऑयल, साथ में ही एक चम्मच बटर भी डाला है। तो अगर आप भी ये सब्ज़ी बनाएं तो उसमें बटर ज़रूर डालें, बटर से भी फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है और टेस्ट बिल्कुल ढाबे और रेस्टोरेंट जैसा ही आता है। और उसके बाद मैंने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और उसके बाद मैंने डाल दिया है सारा पेस्ट जो हमने बना के रखा है। तो बस जार में थोड़ा सा पानी और डालेंगे, अच्छे से घुमाते हुए सारा जो पेस्ट है उसे निकाल लेंगे और पैन में डाल देंगे। और दूसरी साइड जो बटर मैंने रखी थी बॉईल होने के लिए वो भी बॉईल हो गई है, उसे मैंने छलनी में निकाल के रख दिया है, जिससे कि इसमें जो भी पानी होगा ना वो सारा निकल जाएगा।
और अच्छे से इसे पका लेंगे ग्रेवी को। और उसके बाद मैंने इसमें डाली है फ्रेश मलाई। तो यहाँ पे दूध के ऊपर जो मलाई आ जाती है, बस उसी का यूज़ करती हूँ मैं, मार्केट वगैरह से नहीं मंगाती हूँ, क्योंकि दूध के ऊपर जो मलाई आती है वो भी बहुत थिक आती है इस टाइम। सर्दियों के मौसम में दूध पे बहुत अच्छी खासी मलाई आ जाती है तो मैं मोस्टली किसी भी सब्ज़ी में मुझे जब मलाई की ज़रूरत पड़ती है तो मैं घर की ही यूज़ करती हूँ, बाज़ार से मैं कभी भी नहीं मंगाती। तो paneer वाले पैन को मैंने दूसरी साइड शिफ्ट कर दिया है और उसमें paneer भी डाल दिया है, क्योंकि ग्रेवी काफ़ी देर से अच्छे से पक रही थी। अब लास्ट में मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा गरम मसाला भी उसमें ऐड कर दिया है और ऊपर से एक चम्मच बटर और डाल दिया है। तो यहाँ पे हमारी जो सब्ज़ी है वो बन के बिल्कुल तैयार हो गई है और गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे कर दी है बंद। और अब चलते हैं, करते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने गैस पे रखा है एक दूसरा पैन और उसमें डाल दिया है एक से दो चम्मच भर के कुकिंग ऑयल। साथ में ही डाला है जीरा और आधा चम्मच डाला है मैंने यहाँ पे साबुत धनिया और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक। सभी को अच्छे से एक दो सेकंड के लिए भून लेंगे और उसके बाद हम सारे बेसिक मसाले यहाँ पे डाल देंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर। साथ में ही यहाँ पे आप हींग ज़रूर डालें और सौंफ का पाउडर। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद थोड़ा सा मैंने इसमें बेसन यूज़ किया है, लगभग एक चम्मच। ज़्यादा बेसन यूज़ नहीं करना है, बस एक चम्मच ही आपको इसमें डालना है। अच्छे से बेसन को मसाले के साथ भून लें और जब उसमें से खुशबू आने लगे तब हम डालेंगे यहाँ पे मटर। और मटर को डालने के बाद अच्छे से मैशर से आप मैश कर दें और एक दो मिनट के लिए इसे और भून लें और लास्ट में डाल दें खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो यहाँ हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं हरी मिर्च बहुत कम ही डालती हूँ, क्योंकि अगर सब्ज़ी या फिर किसी भी रेसिपी में हरी मिर्च या फिर मिर्च का फ्लेवर ज़्यादा हो जाता है तो बच्चे जो है सब्ज़ी बिल्कुल नहीं खाते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है उन्हें खाना खिलाने में। तो मैं सभी चीज़ों में मसाले कम ही रखती हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मसाले बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। तो चलिए अब naan बनाने के लिए यहाँ पे हम आटा भी लगा लेते हैं। तो आज मैंने आटे के naan बनाए हैं, तो उसके लिए यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है। अब उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और थोड़ा सा खाने वाला सोडा। साथ में ही डालेंगे यहाँ पे एक कप भर के फ्रेश दही और अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आप एक नरम सा सॉफ्ट सा आटा लगा के रख दीजिए। और बस अब इसे हम कपड़े से ढक देंगे और रेस्ट के लिए छोड़ देंगे कम से कम आधा घंटे के लिए। तो अब थोड़ा सा धनिया यहाँ पे साफ़ करना है क्योंकि हम naan बनाने वाले हैं, उसमें ऊपर से लगाने के लिए थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया चाहिए और थोड़े से हम यहाँ पे लेंगे काले तिल। तो अगर आपके पास काले तिल हो तो आप वो ले लीजिए, वरना आप यहाँ पे सफ़ेद तिल का भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर कुछ भी नहीं है तो आप बिना इनके भी बना सकते हैं, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि सभी चीज़ें आपको चाहिए ही।
बस देखने में थोड़े से ज़्यादा अच्छे लगते हैं, जैसे कि हम रेस्टोरेंट वगैरह पे खाते हैं ना, सेम उसी तरह के लगते हैं, वरना टेस्ट में तो कोई भी फ़र्क नहीं आता। तो यहाँ पे मैंने धनिए को अच्छे से साफ़ कर लिया है और अब इसे मैं बारीक बारीक काट लूँगी। और इसी प्लेट में साइड से रख देंगे एक चम्मच भर के काले तिल। तो दोस्तों, यहाँ पे आप सभी से मेरी एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको आज की ये रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ ही इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देखिए, यहाँ पे मटर का जो हमने पेस्ट बना के रखा था, मतलब जो मसाला तैयार किया था, वो पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो अब इसकी हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना के रख लेंगे, जिससे कि हम जब naan बनाएंगे ना तो हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी और सभी naan में ना बराबर की स्टफिंग मिलेगी हमें। क्योंकि जब हम रैंडमली ऐसे ही स्टफिंग भरते हैं तो किसी किसी में कम और किसी में ज़्यादा हो जाती है। तो इस तरह जब हम पहले से बना के बॉल रख लेंगे तो सभी में बिल्कुल बराबर स्टफिंग जाएगी और साथ ही हमें naan बनाने में भी बहुत आसानी हो जाएगी। तो बस आप जितनी भी स्टफिंग भरना चाहते हैं उसी हिसाब से बॉल्स को बना के तैयार कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे सभी बॉल्स को मैंने बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब चलते हैं naan बनाने की तरफ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है और जो आटा हमने बना के रखा था उसने भी पूरी तरह से अच्छे से रेस्ट कर लिया है। तो बस यहाँ पे हम लोई निकाल लेंगे, जितने बड़े हमें साइज़ के naan बनाने हैं उस हिसाब से आप लोइयाँ बना के तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे अभी मैं आपको दो naan बना के दिखा रही हूँ, तो इसीलिए मैंने दो लोई बना ली है। तो इस तरह उसे सूखे आटे में थोड़ा सा डस्ट करेंगे और गोल गोल एक कटोरी की तरह उसे बना के तैयार कर लेंगे। और एक हम मटर की बॉल को उठाएंगे और बीच में इस तरह रख के लोई बना के तैयार कर लेंगे। तो अच्छे से आप लोई बना के तैयार कर लीजिए, स्टफिंग जो है बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी, बहुत ही टेस्टी हमारे naan बन के तैयार होंगे। तो सर्दियों के इस कड़कड़ाते मौसम में रेस्टोरेंट या होटल तो कोई नहीं जा रहा खाना खाने, पर उस खाने को आप बहुत इजीली घर पे बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर कभी आपके घर में मेहमान आ जाएं तो भी आप उनको ये रेसिपी बना के खिला सकते हैं, सभी को बेहद पसंद आएंगे। तो यहाँ पे मैंने दो लोई बना के रख ली हैं। उसके बाद मैंने गैस पे रखा है आयरन का तवा। तो naan बनाने के लिए आप भी आयरन के तवे का ही यूज़ करें, उस पर बहुत अच्छे naan बनते हैं। तो इस तरह एक लोई लेंगे, थोड़ा सा उस पर सूखा आटा लगाएंगे और हम इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे मैं लंबाई में बनाने वाली हूँ, आप चाहें तो इन्हें गोल आकार में भी बना सकते हैं। और उसके बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा धनिया लगाएंगे और थोड़े से काले तिल। तो बस इसे लंबाई में इस तरह हम बेल लेंगे और उसके बाद हम पीछे की साइड इस पे पानी लगा देंगे। पानी आपको ज़रूर लगाना है जिससे कि ये तवे पे अच्छे से चिपक जाए। तो जिस साइड से हमने पानी लगाया है उस साइड से आप नीचे की साइड रखें और जिस साइड हमने धनिया पत्ती लगाई है वो साइड आप ऊपर रखें। अब मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम पहले यहीं पे पकाएंगे और तब तक मैं दूसरा जो naan है उसे भी बेल के तैयार कर लूँगी। इतने ये अच्छे से नीचे से कुक हो जाएगा।
तो वैसे तो naan बनाना बहुत ही easy है, बस एक दो बार की प्रैक्टिस है, उसके बाद आपके naan बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। जैसे कि आप बिल्कुल जाके होटल पे खाते हैं ना, सेम उसी तरह के। तो बस इस तरह हम तवे को उठाएँगे और गैस की फ्लेम यहाँ पे आपको लो ही रखनी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और अच्छे से नीचे से इस तरह कुक कर लेंगे। और किसी करछी की मदद से इजीली ये निकल जाते हैं। इन्हें निकालने के बाद इस तरह चिमटे की मदद से आप दोनों साइड इन्हें सेक लीजिए। तो सेकते टाइम भी आपको ध्यान रखना है, गैस की फ्लेम हाई नहीं करनी है, मीडियम टू लो पे ही इन्हें बहुत अच्छे से सेकना है, अच्छा कलर आने तक। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये naan तो हमारा बन के तैयार है और बस इसी तरह मैं दूसरा naan भी बना के तैयार कर लूँगी। और अपने naan के ऊपर हम लगा देते हैं ढेर सारा देसी घी। अगर आप देसी घी ना लगाना चाहें तो आप यहाँ पे बटर का यूज़ भी कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छे naan बनते हैं, मतलब बहुत अच्छी खुशबू आती है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इच्छा आपकी है, चाहे तो आप देसी घी का यूज़ करें या फिर बटर का। तो देखिए इस तरह ही मैंने दूसरा naan जो है वो भी बना के तैयार कर लिया है और इसे भी उसी तरह मैं सेक के तैयार कर लूँगी। तो देखा दोस्तों आपने कितना easy है घर पे naan बनाना। चाहे आप कोई से भी stuff naan बनाएं या फिर प्लेन बनाएं, सभी का प्रोसीजर यही रहता है। तो यहाँ मेरा तो lunch बनके तैयार है बिल्कुल। यहाँ बहुत ही टेस्टी शाही paneer की सब्ज़ी भी तैयार है और मटर वाले स्टफ़ वाले naan भी तैयार हैं। तो चलिए झटपट से मैं लगा लेती हूँ अक्ष की प्लेट, क्योंकि अभी कोई भी घर पे नहीं है खाना खाने के लिए, तो सबसे पहले मैं उसी को खाना खिलाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.